आपका नाम क्या है? मेरा नाम शार्दा है आप किस कक्षा में पढ़ती है? मैं कक्षा आठ में पढ़ती हूँ आपके मा पिता का नाम क्या है? मेरी मा का नाम दया और पिता का नाम रघुनात है अच्छा, आप कहां रहती हैं? मैं रामनगर में रहती हूँ आपके विद्याले का नाम क्या है? मेरे विद्याले का नाम राजकिय बाल विद्याले है आपके कक्षा अध्यापक कौन सा विश्य पढ़ाते हैं? मेरे कक्षा अध्यापक हिंदी भाषा पढ़ाते हैं आपकी किस विश्य में अधिक रुच्ची है? मुझे भाषा पढ़ना अच्छा लगता है आपको भाषा पढ़ना क्यूं अच्छा लगता है? इसमें कविताएं होती है इसमें कहानिया होती है इसमें नाटक होते हैं हाँ हाँ नाटक तो हम खेल भी सकते हैं आप कौन-कौन सी भाषाईं बोल सकते हैं? मैं हिंदी, अंग्रेजी, खासी और निकोबारी बोल सकता हूं आपके घर में खाना कौन बनाता है? हमारे घर में मा और पिताजी दोनों खाना बनाते हैं आपको स्कूल कौन पहुँचाता है? मुझे स्कूल छोड़ने कभी मा और कभी पिताजी आते हैं पेरेंट टीचर मीटिंग में कौन आता है? पेरेंट टीचर मीटिंग में कभी मा और कभी पिताजी आते हैं आपको खाने में क्या पसंद है? मुझे खिचडी खाना पसंद है आपके इलाके में कौन सा फल ज्यादा मिलता है? हमारे यहां अमरूद और पपीता ज्यादा मिलते हैं लेकिन मुझे केला पसंद है आप सुबह कब जागती हैं? मैं सुबह छे बजे उठती हूँ क्या आप प्रति दिन कसरत करती हैं? हाँ, मैं योग करती हूँ आपके स्कूल में कोई योग शिक्षक है? हाँ, हमारे स्कूल में योग शिक्षक है वे हमें योग और दूसरे व्यायाम सिखाते है आपको खेलना पसंद है? हाँ, मुझे फुटबॉल खेलना पसंद है मुझे इंडोर गेम पसंद है और आपको? हाँ, मुझे भी मैं टेवल टैनिस खेलता हूँ आप वीडियो गेम खेलते हैं? नहीं, मुझे वीडियो गेम पसंद नहीं है मुझे बाहर खेलना पसंद है जैसे कबड़ी आपके क्षेत्र में कौन सी नदी बहती है? हमारे क्षेत्र में को सी नदी बहती है? उसके किनारे बहुत सारे बगीचे हैं हम सब वहाँ घूमने जाते हैं आप कहां घूमने जाते हैं? हम पार्क में घूमने जाते हैं हमारे शहर के बाहर एक पहाड़ है यह घूमने की बहुत अच्छी जगह है क्या आपके गाम में खेत है? हाँ हाँ हमारे गाम में बहुत खेत है वहाँ जंगल भी है उस जंगल में एक जर्ना है आपने जर्ना देखा है? नहीं लेकिन मैं देखना चाहूंगा हमारे गाम आना हम आपको जर्ना दिखाएंगे उफ! आज बहुत गर्मी हो रही है अब बारिश होनी चाहिए आपके शेत्र में मौसम कैसा है? हमारे यहां का मौसम जादतर सामानने या गरम रहता है क्या आपने रेगिस्तान देखा है? नहीं! मैंने रेगिस्तान नहीं देखा वहां तो बहुत गर्मी होती है हाँ! लेकिन रात में ठंडी हो जाती है मैं भी रेगिस्तान देखना चाहता हूं मैं पिछली गर्मी की छुट्टियों में अपने परिवार के साथ पहाडों पर घोमने गया था वहां सर्दियों में बहुत बर्फ गिर्ती है आपका पसंदीदा त्योहार कौन सा है? मेरा पसंदीदा त्योहार दिवाली है दिवाली मुझे भी बहुत पसंद है लेकिन मुझे होली ज़्यादा पसंद है होली में हम खूब रंग खेलते हैं त्योहारों में हम खूब मिठाईयां खाते हैं हाँ, जैसे सेवईयां एद का खास पकवान है त्योहारों के समय मेले में घूमना भी बहुत अच्छा लगता है हाँ, मुझे भी घूमना पसंद है आपके स्कूल में स्वतंत्रता दिवस कैसे मनाया जाता है हम जंड़ फैर आते हैं राश्ट्रगान गाते हैं लड़ू भी खाते हैं, ऐसे ही गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं दो अक्टूबर को गांधी जयनती पर हम स्वत्चता दिवस मनाते हैं हमारे स्कूल में मात्री भाष दिवस भी मनाया जाता है जो हर वर्ष 21 फरवरी को होता है आपके घर में कौन-कौन रहते हैं? मेरे घर में मा पिता जी, दादा दादे जी, चाचा चाची और मेरी बहन है अच्छा, तो क्या आप कभी अपने मामा के घर गए हैं? हाँ, मैं छुट्टी के दिनों में मामा के घर जाता हूँ, वहाँ बहुत अच्छा लगता है वहाँ मेरे मामा मामी, मौसी और नाना नानी रहते हैं हमारे नानी हमें बहुत कहानिया सोनाती हैं क्या तुम भी अपने मामा के घर जाती हो? हाँ, मैं तो अपने मामा और बुवा दोनों के घर जाती हूँ मेरी बुवा के घर में एक कुत्ता और एक बिल्ली भी है मेरे घर में तो गाए और बच्छडे हैं हमारे गाओं में भैस और बकरिया भी हैं मेरे घर में एक तोता था एक दिन भै पिंजरे से बाहर उड़ गया मुझे बड़ा मजा आया आप स्कूल की छुट्टियों में कहा घूमना पसंद करते हैं मुझे गर्बियों की छुट्टियों में पहाणों पर घूमना पसंद है मैं तो इन छुट्टियों में सिक्किम या कश्मीर जाने वाली हूँ मेरी इच्छा तो सर्दी की छुट्टियों में गोवा या अंडमान जाने की है अरे अंडमान तो समुद्र के अंदर है वहां कैसे जाते हैं वहां हवाई जाहाज और पानी वाले जाहाज दोनों से ही जा सकते हैं आप पढ़ लिखकर क्या करना चाहते हैं? मैं लेखक बनना चाहता हूँ मैं अपने घरेलू व्यवसाय में सहयोग करूँगी जैसे किस तरह क व्यवसाय खेती बाड़ी, बागवानी, दुकान, कपड़े का व्यवसाय मैं राजनीती में जाना चाहता हूँ मेरा सपना एवरेस्ट पर जाने का है मैं तो सैनिक बनना चाहती हूँ मैं जाना चाहती हूँ जाना चाहती हूँ प्रवान परे काई भुछ झाल